अपना कोईन कोई दाईत्व निभाने का प्रयास कर रहा है ये खबरें ये अपने आप में हारत के उजवल भविश्य के लिए शुप संकेथ है कल हमने देखा है पिछले दिनों संविधान दिवस भी नए संकल्प के साथ संविधान के स्पिरिट को चरितार करने के लिए हर किसी के दाईत्व के समन्द में पूरे देश ने एक संकल्प किया है इन सब के परिपेख्ष में हम चाहेंगे देश भी चाहेगा देश का हर सामान्य नागरिक चाहेगा कि भारत का संसत का ये सत्रव और आगे ने वाने आज़ाले भी सत्रव आधादी के दिवानों की जो भावनाएं थी जो स्पिरिट था आधादी के अमरुत महुत्व का जो स्पिरिट है उस्पिरिट के अनुकूल संसत भी देश हित में चर्चाएं करें देश की प्रगती के लिए रास्ते खोजें देश की प्रगती के लिए नए उपाये खोजें और इसके लिए ये सत्र बहुत ही विचारों की समरुद्धी वाला दूरगामी प्रभाव पैदा करने वाले सकारात्पव निर्णों वाला बने मैं आशा करता हूँ कि भविष्य मैं संसत को कैसा चलाया कितना अच्छा कॉंट्रिबिशन किया उस तराजू पे तोला जाए न कि किसने कितना जोर लगा करके संसात के सत्र को रोक दिया यह मांदन नहीं हो सकता है मांदन यह होगा कि संसत्वें कितने घंटे काम हुआ कितना सकारात्पव काम हुआ हम चाहते हैं सरकार हर विषय पर चर्चा करने के लिए तयार है खुली चर्चा करने के लिए तयार है सरकार हर सवाल का जवाब देने के लिए तयार है और आज़ादिक अमरुत महुत्व में हम ये भी चाहेंगे कि संसद में सवाल भी हो संसद में शांती भी हो हम चाहते हैं संसद में सरकार के खिलाब सरकार की नीतियों के खिलाब जितनी आवाज प्रकर होनी चाहिए हो लेकिन संसद की गरीमा, स्पीकर की गरीमा, चैर की गरीमा इस सब के विशह में हम वो अशरन करें जो आने वाले दिनों में देश की गवापीडियों को काम आए पिछले सत्र के बाद कोरोना की विकट परिस्तिती में भी देश ने सौ करोड से अधीक डोजीच कोरोना वैक्सिन अब हम देड़ सो करोड की तरब तेजी से आगे बढ़ रहे हैं नए वेरियन की खबरें भी हमें और सतर्क करती हैं और सजग करती हैं मैं साउसत के सभी साथियों को भी सतर्क रहने के लिए प्रार्षना करता हूं क्योंकि आप सभी साथियों को भी सतर्क रहने के लिए प्रार्षना करता हूं क्योंकि आप सब का उत्तम स्वात देश वाच्चों का उत्तम स्वात ऐसी संकट की घड़ी में हमारी प्राष्पिक्ता है देश के असी करोर से अधिक नागरिकों को इस कोरोना काल के संकट के में और अधिक तकलीफ नहों हो इसलिए प्रधान मंत्री गरीब के लियान योजना से अनाच्च मुक्त में देने की योजना चल रही है अब इसे मार्च दो हजार बाईस तक समय आगे कर दिया गया है करिब दो लाग साथ हजार करोड रुपी है की लागत से असी करोड से अधिक देश वासियों को करिब के घर का चूला जलता रहे इसकी चिंता की गई है मैं आशा करता हूँ की सत्र में देश वित के निर्णे हम तेजी से करें मिल जुल करके करें सामाने मानुई की आशा अपेक्षाओं को पूर्ण करने वाले करें ऐसी मेरी अपेक्षा है बहुत बहुत धन्यवाद